मित्रों, यह तो सभी जानते हैं कि भीष्म पितामह ने महाभारत के युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी और उनकी मृत्यु भी बाकी सभी पात्रों से अलग हुई थी। जहां बाकी के योद्धा शस्त्रों के प्रहार से मृत्यु को प्राप्त हुए थे, वहीं भीष्म पितामह कई तीर छाती पर लेने के बाद भी महाभारत के युद्ध के अंतिम दिन तक जीवित रहे थे, क्योंकि भीष्म पितामह को इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था, जिस कारण वह अपनी इच्छा अनुसार किसी भी दिन मृत्यु को गले लगा सकते थे। भीष्म का जन्म एक रहस्यमय तरीके से हुआ था। भीष्म के जन्म की कहानी राजा शांतनु और देवी गंगा की कहानी में ही छिपी है। तो चलिए मिलकर जानते हैं रहस्यों से भरी इस कहानी को। महाभारत के अनुसार महाराज शांतनु एक दिन हस्तिनापुर में अपने महल से शिकार करने निकले। गंगा नदी किनारे पहुंचे तो देखा कि सुंदर स्त्री किनारे अकेले बैठी है, जिसे देखते ही वह मोहित हो गए और रथ को रुकाकर स्त्री से विवाह का प्रस्ताव रख दिया। वह स्त्री देवी गंगा थी, जिन्होंने विवाह के लिए हामी तो भर दी, लेकिन उनकी एक शर्त थी, मगर बिना शर्त सुने ही शांतनु ने हामी भर दी। इस पर गंगा ने कहा, राजन, पहले शर्त तो सुन लीजिए। महाराज, शर्त यह है कि विवाह होने के बाद आप मुझे ना तो कोई सवाल पूछेंगे और ना ही मुझे किसी काम के लिए रोकेंगे। जिस भी दिन आपने ऐसा किया, मैं आपको तत्काल छोड़कर ही चली जाऊंगी। शांतनु ने शर्त सुनते ही कह दिया, देवी, बिल्कुल ऐसा ही होगा। गंगा से विवाह के बाद शांतनु बेहद खुश थे। जब उन्हें पता चला कि गंगा गर्भवती है तो वह बेहद खुश हुए। गंगा ने पुत्र को जन्म दिया तो शांतनु उनसे मिलने गंगा के कक्ष की ओर निकल पड़े। वह रास्ते में ही थे तो दासी ने बताया कि देवी गंगा अपने पुत्र को लेकर जंगल में गई है। व्याकुल शांतनु गंगा को खोजने निकल पड़े। वह गंगा तट पर पहुंचे तो देखा कि गंगा उनके बेटे को नदी में बहा रही है। वह उन्हें रोकना तो चाहते थे, लेकिन गंगा की शर्त तभी उन्हें याद आ गई और वह उन्हें नहीं रोक पाए। अपनी आंखों के सामने ही पुत्र को मरता देखते रहे और भरे मन से वह महल लौट आए। गंगा ने दूसरे पुत्र को जन्म दिया और इस बार भी गंगा ने उसे गंगा जल में अर्पित कर दिया। राजा शांतनु अपने तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे और सातवें पुत्र को आंखों के सामने गंगा नदी में बहता देखते रहे और कुछ भी नहीं कर पाए। मगर जब गंगा आठवें बेटे को जन्म देकर नदी तट पर पहुंच गई तो शांतनु ने पूछा कि प्रिय, ऐसा क्यों कर रही है? गंगा ने शांतनु से कहा कि महाराज, आपके सभी पुत्र जीवित और सुरक्षित हैं, बल्कि मेरे उन्हें गंगा नदी में बहाने से ही उन्हें महर्षि वशिष्ठ के श्राप से मुक्ति मिल गई है। गंगा ने बताया कि वशिष्ठ ऋषि के पास दिव्य गाय कामधेनु थी। एक दिन आठ वसुओं ने उस गाय को चुराने का विचार किया और सभी ऋषि वशिष्ठ के आश्रम जा पहुंचे। एक वसु ने गाय चुरा ली। इसका पता ऋषि को चला तो वह बेहद क्रोधित हुए। उन्होंने वसुओं से कहा कि गाय चुराना मनुष्य का स्वभाव है, तुमने वसु होकर मनुष्य जैसी हरकत की है, इसलिए तुम सब अब मनुष्य योनि में जन्म लोगे। यह सुनकर आठों वसु डर गए। उन्होंने ऋषि से क्षमा याचना की। ऋषि का मन पिघला तो उन्होंने कहा कि श्राप वापस लेना तो नामुमकिन है, लेकिन मनुष्य रूप में जन्म होते ही तुम्हें मुक्ति मिलेगी। लेकिन तुम में से किसी एक को किए गए पाप के लिए लंबे समय तक मनुष्य रूप में पृथ्वी लोक पर ही रहना पड़ेगा। सभी वसु देवी गंगा के पास आए और विनती की कि उनकी मां बनकर मनुष्य जन्म से मुक्ति दिलाइए।
वहीं आठों वसु ने शांतनु और गंगा के पुत्रों के रूप में जन्म लिया, जिसमें सात को मुक्ति दिला दी गई थी, लेकिन आठवां वसु ऋषि के श्राप के चलते मुक्त नहीं हो सका। अब इसे लंबे समय तक मृत्यु लोक में रहना होगा। देवी गंगा ने कहा, अब मैं शर्त अनुसार वापस जा रही हूँ और पुत्र को भी ले जा रही हूँ। समय आने पर पुत्र को लौटा दूंगी। इतना कहकर देवी गंगा आठवें पुत्र के साथ गंगा नदी में विलीन हो गई। कई साल बाद एक दिन राजा शांतनु गंगा किनारे घूम रहे थे तो उन्होंने देखा कि एक युवक ने तीरों से गंगा नदी का बहाव रोक दिया है। इस कारण गंगा का पानी सूखने लगा। उन्होंने युवक से नदी का बहाव बहाल करने को कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। इस पर देवी गंगा प्रकट हुई और शांतनु से बोली, महाराज, यह आपका ही पुत्र देवव्रत है। इसने शास्त्र ज्ञान, शुक्राचार्य और अस्त्र शस्त्र ज्ञान परशुराम जी से प्राप्त किया है। इस महाप्रतापी पुत्र को मैं अब आपके हवाले कर रही हूँ। इसके बाद गंगा चली गई और शांतनु पुत्र देवव्रत के साथ हस्तिनापुर लौट आए। आगे चलकर देवव्रत प्रतिज्ञा के कारण ही भीष्म पितामह कहलाए। तो मित्रों, यह था भीष्म के जन्म की कथा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।